हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Champion Zaid पर। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जैद और दोस्तों आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूं BT Cotton और BT Brinjal के बारे में। तो समझ लेते हैं सबसे पहले कि बीटी क्या होता है। बीटी मतलब होता है Bacillus thurungenesis. तो ये एक टाइप का बैक्टीरिया होता है जो कि कॉटन के जीन में इंटीग्रेट किया जाता है, जिसके कारण जो बॉल वॉर्म्स होते हैं, बॉल वॉर्म्स जो होते हैं वो कॉटन को डिस्ट्रॉय कर देते हैं और कॉटन की लीव्स पर वो फीड करते हैं और जिसके कारण बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है कॉटन्स का। तो अगर हम लोग ये बीटी जो है Bacillus thurungenesis, इसको हम लोग कॉटन के जीन में इसका जीन डाल दें तो फिर उसके बाद जो कॉटन होगा उसके जो लीव्स होंगे वो टॉक्सिक हो जाएंगे बॉल वॉर्म के लिए, और वो जैसे ही लीव्स को खाएगा तुरंत वो टॉक्सिन उसके अंदर जाएगा और उसका जो एलिमेंट्री कैनाल होगा वो पूरी तरीके से बस्ट हो जाएगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा और बॉल वॉर्म मर जाएगा। तो इस तरीके से BT Cotton सेफ़ रहता है और बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का कॉटन हम लोगों को मिलता है। उसी तरीके से बीटी ब्रिंजल मतलब Bacillus thurungenesis का ब्रिंजल, इसमें भी जीन को निकालते हैं Bacillus thurungenesis में से और फिर उसको ब्रिंजल में डाल देते हैं, जिसके कारण जो ब्रिंजल रहता है वो खुद ब खुद पेस्ट को किल कर लेता है जैसे कॉटन करता है। तो ये थे हम लोगों के BT brinjal plus BT cotton.